Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 64 करने जा रहे हैं सिक्स टू एट क्लास के बच्चों के लिए, ठीक है। 17 डेट की आपकी ये वर्कशीट है बेटा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज इसमें हम कुछ गेम से रिलेटेड जानेंगे, ठीक है। तो इस, इसको आप किस में ले सकते हो बेटा, सब्जेक्ट पूछोगे आप मेरे से तो इसको आप एसएसटी में कर सकते हो अपनी, ठीक है, क्योंकि ये हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में आई है। इंग्लिश की बन चुकी है बेटा ऑलरेडी, आप हिंदी मीडियम की यहाँ पर देख रहे हो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा कि लॉकडाउन के समय पीकू के दादाजी ने देखा कि पीकू खेलने में बिल्कुल भी रुचि नहीं लेता। तो लॉकडाउन में जो पीकू के दादाजी थे उन्होंने ये देखा जो पीकू है वो खेलने में बिल्कुल रुचि नहीं लेता, बल्कि पूरे दिन टेलीविज़न के आगे कार्टून देखता रहता है, ठीक है। टेलीविज़न पर देखो बेटा क्या कर रहा है, वो कार्टून देख रहा है। तो फिर दादाजी बोलते हैं उसके, पीकू क्या तुम्हें खेल खेलना अच्छा नहीं लगता? तो उससे पूछते हैं। फिर पीकू क्या बोलता है, दादाजी मैं बाहर खेलने जाना तो चाहता हूँ, लेकिन इस महामारी में कोई भी बाहर खेलने खेल नहीं सकता। मतलब कि मैं बाहर तो जाना चाहता हूँ, पर ये इस तरीके की महामारी है कोविड नाइन्टीन जो चला हुआ है बेटा, इसमें कोई भी बाहर नहीं जाता और ना ही खेलता है, ठीक है। तो फिर दादाजी क्या कहते हैं कि तब पीकू से पीकू के पास बैठे और उसे बताया कि लंबे समय तक टीवी देखने से आंखों पर बुरा असर पड़ता है। तो उसने बताया दादाजी ने उसके कि जो टीवी देखोगे तुम ज़्यादा देर तक तो तुम्हारी आंखें ख़राब हो जाएंगी, जबकि खेल खेलने के कई फ़ायदे हैं, जो कि कौन-कौन से हैं। जब हम खेल खेलते हैं तो उससे हमें कई फ़ायदे होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपके शरीर को तंदुरुस्त रखता है ये, जब खेल खेलते हैं तो बेटा हमारा शरीर फिट रहता है, ठीक है। हमारी एकाग्रता बढ़ती है, यानी कि हमारी जो कंसंट्रेशन है, हम एक चीज़ पर अपना फोकस कर सकते हैं। आत्मविश्वास बढ़ता है, ठीक है। हमारे अंदर आत्मविश्वास की हमें अपने पर विश्वास होता है कि हम को, कोई भी चीज़ कर सकते हैं आसानी से। अनुशासन सीखते हैं, मतलब कि हर चीज़ को समय पर करना सीख जाते हैं, ठीक है। टीम में काम करना सीखते हैं, क्योंकि बेटा गेम होते हैं, खेल होते हैं, उनके अंदर हम क्या करते हैं, एक से अधिक होते हैं एक टीम के अंदर, तो टीम में किस तरीके से काम किया जाता है, किस चीज़ को कौन हैंडल करता है, कैसे करता है, कब करता है, ये सारी चीज़ें हम सीखते हैं। फिर हम एक दूसरे के साथ सहयोग करना सीखते हैं और एक दूसरे के साथ सहयोग करना सीखते हैं, मतलब कि दूसरों की हेल्प करना सीखते हैं, उनके साथ कोऑपरेट करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ एडजस्ट करते हैं उनके साथ, तो ये सारी चीज़ें हम सीखते हैं, हमारे अंदर मतलब कि अपने आप ही आ जाती है, हमें अलग से सीखने की ज़रूरत नहीं होती। आइए पहचाने कि कौन से खेल जिन्हें हम घर में खेल सकते हैं। दिए गए खाली स्थान, ये खाली स्थान पर हाँ या ना लिखिए, ठीक है। तो ये वाला जो बेटा है ये क्या है, फुटबॉल है, ठीक है। तो क्या हम इसको घर पे खेल सकते हैं? तो नहीं। तो आप क्या लिख दोगे, नहीं, ठीक है। फिर बेटा नीचे देखो, नीचे क्या है, हाँ लूडो, ठीक है।
तो क्या हम इसको खेल सकते हैं घर पे? तो क्या लिखोगे? हाँ, दूसरे वाले ब्लैंक में हाँ लिख दोगे। फिर तीसरा देखो बेटा, ये क्या है? रस्सी कूदना, ठीक है। तो क्या हम इसको रस्सी रस्सी कूद सकते हैं घर पर? तो ज़रूर कूद सकते हैं, तो इसको भी क्या लिख दोगे? हाँ लिख दोगे, ठीक है। फिर उसके बाद देखो बेटा, यहाँ पर आपको दिखाया गया है शतरंज, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे? शतरंज। क्या हम इसको खेल सकते हैं घर पे? तो हाँ, हम खेल सकते हैं। अब इसके बाद देखो बेटा, यहाँ पर एक लास्ट बच गया है, ये क्या है? क्रिकेट, ठीक है। तो क्या हम क्रिकेट को खेल सकते हैं घर पे? तो नहीं, हमें उसके लिए बाहर ही जाना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा? नहीं हो जाएगा इसका। तो दो नहीं है, फर्स्ट वाला और सेकंड वाला, बाकी सारे हाँ हैं, ठीक है। अब यहाँ पे बोला है बेटा, घर के अंदर खेले जाने वाले अपने प्रिय खेलों के नाम लिखिए। तो बेटा जो जो आपको घर पे गेम खेलना पसंद है, खेल खेलना पसंद है, उनके नाम आप यहाँ पर लिख दोगे। जैसे मान लो आपको लूडो खेलना पसंद है, शतरंज खेलना पसंद है, या और भी कोई गेम है वो खेलना पसंद है, तो यहाँ पर आप उनके नाम लिख दोगे, ठीक है। कि मुझे घर में खेलने वाले जैसे कि लूडो हो गया, शतरंज हो गया, और भी ये गेम खेलना पसंद है, ठीक है। तो ये थी बेटा आपकी आज की आसान सी वर्कशीट थी, और उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट रहे तो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। ये जो अपनी नेक्स्ट वर्कशीट होगी हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.